नमस्कार दोस्तों, मैं sangeetachoudhary आप सभी का आज की क्लास में स्वागत करती हूं। आज की क्लास में हम करने वाले हैं रेलवे के सभी परीक्षाओं के लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। इस क्लास में हम gkgs, static gk, current affairs के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन करेंगे। ये क्लास हम एकदम बेसिक से स्टार्ट करने वाले हैं। ये क्लासें आपके रेलवे के एग्जाम तक चलते रहेंगे। जैसे कि, अ, नोटिफिकेशन जारी हुआ है, अब हर साल रेलवे के एग्जाम होंगे, तो आपको, अ, रेलवे के लिए तैयारी करनी है अच्छे से। आप किसी भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हो रेलवे की, जैसे railway group D, railwayntpc, rrbalp technician या rpf, कोई से भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये सभी के लिए इम्पोर्टेंट होने वाले हैं क्वेश्चन। तो ये आज की हमारी पहली क्वेश-, अ, क्लास है। ऐसे ही क्वेश्चन हम आपके लिए रोज क्लास में लाते रहेंगे, तो क्लास से जुड़े रहिए, अपने दोस्तों में भी क्लास को शेयर कीजिए और अगर आपने क्लास को अभी तक लाइक नहीं किया है तो इसको एक बार लाइक कर दीजिए। तो स्टार्ट करते हैं आज की हमारी क्लास। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है हमारा, रेडियो सक्रियता की खोज किसने की थी? तो बताइए रेडियो सक्रियता की खोज है वो किन के द्वारा की गई थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि खोज किसने की थी, आविष्कारक कौन है, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाला है। तो ये की थी हेनरी बेक्यूरेल ने। किसने की थी? रेडियो सक्रियता की खोज है वो की थी हेनरी बेक्यूरेल के द्वारा रेडियो सक्रियता की खोज की गई थी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट देखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, हाइड्रोजन का आविष्कार किसने किया था? तो किनके द्वारा किया गया था? ये किया गया था कैवेंडिश के द्वारा। हाइड्रोजन का जो आविष्कार है ये कैवेंडिश ने किया था। नेक्स्ट हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखिए नोबेल पुरस्कार विजेता प्रथम भारतीय थे। तो प्रथम भारतीय कौन थे जिनको नोबेल पुरस्कार मिला था? ये थे रविंद्रनाथ टैगोर। कौन, कौन थे? रविंद्रनाथ टैगोर। इनको गीतांजलि के लिए 1913 में पहली बार जो है नोबेल पुरस्कार दिया गया था। ये पहली भारतीय थे जिनको साहित्य में नोबेल पुरस्कार दिया गया था। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनसे घुमा के क्वेश्चन पूछा जाता है, कब दिया गया था, किस बुक के लिए दिया गया था और किस क्षेत्र में दिया गया था। तो रविंद्रनाथ टैगोर को साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया था। किस बुक के लिए? गीतांजलि बुक के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ये देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, विश्व पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है? तो डेट से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। विश्व पर्यटन दिवस ये 27 सितंबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है राष्ट्रीय पर्यटन दिवस। अब देखिए राष्ट्रीय पर्यटन दिवस है ये 25 जनवरी को मनाया जाता है और विश्व पर्यटन दिवस ये 27 सितंबर को मनाया जाता है। दोनों इंपॉर्टेंट है, कंफ्यूज नहीं होना है। ये राष्ट्रीय है, नेशनल है और ये विश्व पर्यटन दिवस है, ये 27 सितंबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो देखिए।
पुलित्जर पुरस्कार अमेरिकी लोगों को किसके लिए दिया जाता है? तो किस क्षेत्र में दिया जाता है पुलित्जर पुरस्कार है? ये पत्रकारिता में, किसमें? पत्रकारिता में उत्कृष्टता के लिए कौन सा दिया जाता है? पुलित्जर पुरस्कार है, ये अमेरिकी लोगों को दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, very very important question, exam में बार बार पूछा जाने वाला क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र की स्थापना कब हुई थी? कब हुई थी? ये हुई थी 24 अक्टूबर 1945 को। कब हुई थी? 24 अक्टूबर 1945 को संयुक्त राष्ट्र की स्थापना हुई थी, इसीलिए संयुक्त राष्ट्र दिवस जो है ये मनाया जाता है 24 अक्टूबर को। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है ये देखिए, संयुक्त राष्ट्र संघ की आधिकारिक भाषाएं हैं कौन-कौन सी है? ये है अंग्रेजी है, फ्रेंच है, चीनी है, रूसी है, अरबी है एवं स्पेनिश है। कौन सी है? ये चारों छहों के छहों आपको याद रखने हैं। इनमें से पूछा जाता है कि कौन सी आधिकारिक भाषा नहीं है। इसके अलावा जो होगी वो इसकी आधिकारिक भाषा नहीं होने वाली है। देखिए अंग्रेजी है, फ्रेंच है, चीनी है, रूसी है, अरबी है और स्पेनिश है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है देखिए, क्राई एक संगठन है जो संबंधित है, किससे संबंधित है? ये बहिष्कृत बच्चों के कल्याण से संबंधित है। कौन सा? क्राई जो है एक संगठन है जो बहिष्कृत बच्चों के कल्याण से संबंधित कार्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, इसका आंसर बताइए। चलचित्र बनाने वाले प्रथम भारतीय थे, तो कौन थे? ये थे धुंधराज गोविंद फाल्के। कौन थे चलचित्र या मूवीज बनाने वाले प्रथम भारतीय? ये धुंधराज गोविंद फाल्के थे। नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, मंदिरों से रिलेटेड एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ये बताइए तिरुपति मंदिर है ये कहाँ पर अवस्थित है? तो ये आंध्र प्रदेश में स्थित है। तिरुपति जो मंदिर है ये आंध्र प्रदेश में है। नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, इंडिया हाउस अवस्थित है, तो इंडिया हाउस है इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है। ये इंडिया हाउस जो है ये लंदन में स्थित है। कहाँ पर है? ये लंदन में है। इंडिया हाउस जो है एक हॉस्टल है। क्या है? एक हॉस्टल है, उसमें इंडियंस के लिए एक हॉस्टल बनाई गई थी जिसमें बहुत सारे संगठन कार्यरत थे। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंडिया हाउस है ये कहाँ पर है? ये लंदन में है। नेक्स्ट देखिए, बांग्लादेश की मुद्रा जो मौद्रिक इकाई है वो क्या है? तो यहाँ की जो मुद्रा है ये टका है। और यहाँ की राजधानी कौन सी है? बांग्लादेश की राजधानी क्या है? ये है ढाका। इंपॉर्टेंट है, पड़ोसी देशों के बारे में आपको पता होना चाहिए, उनकी राजधानी कौन सी है? ढाका है। और मौद्रिक इकाई क्या है? ये टका है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, विश्व में सर्वाधिक बोली जाने वाली भाषा कौन सी है? तो जो चीनी भाषा है ये विश्व में सर्वाधिक बोली जाती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, द्रोणाचार्य पुरस्कार संबंधित है, तो किस क्षेत्र से संबंधित है? ये खेल शिक्षक से संबंधित है। जो खेल में शिक्षकों को ये दिया जाने वाला पुरस्कार है द्रोणाचार्य पुरस्कार। नेक्स्ट है, वॉलीबॉल के खेल में प्रत्येक पक्ष में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो बताइए वॉलीबॉल का जो खेल होता है उसमें प्रत्येक पक्ष में कितने खिलाड़ी होते हैं? ये होते हैं छह छह खिलाड़ी। कितने होते हैं? छह खिलाड़ी है वो प्रत्येक पक्ष में होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक माह तक चलने वाला विश्व का सबसे बड़ा पशु मेला लगता है। जो विश्व का जो सबसे बड़ा पशु मेला है वो कहाँ लगता है? ये बिहार के सोनपुर में लगता है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बहुत बार एसएससी में भी पूछा गया क्वेश्चन है, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, lady with the lamp very important के रूप में जानी जाती है, तो किसको जाना जाता है? ये है फ्लोरेंस नाइटिंगेल को लेडी विद द लैम्प के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एकमात्र भारतीय संगीतकार जिसने संयुक्त राष्ट्र के समक्ष गान किया था, तो ऐसे कौन से भारतीय संगीतकार थे जिन्होंने किसके सामने? संयुक्त राष्ट्र संघ के सामने गान किया था, तो ये है एम एस सुब्बुलक्ष्मी। इन्होंने कहा संयुक्त राष्ट्र संघ के समक्ष गान किया था। नेक्स्ट है, लोक नाट्य के नौटंकी रूप में सर्वाधिक महत्वपूर्ण और मुख्य वादन यंत्र है, तो कौन सा है? नौटंकी के रूप में जो सर्वाधिक या महत्वपूर्ण जो मुख्य वादन यंत्र है वह है नगाड़ा। कौन सा है? नगाड़ा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कुंभ मेला कितने वर्षों में एक बार घूम घूम कर आयोजित किया जाता है? तो कितने वर्षों बाद में? ये 12 वर्ष के बाद में हर बार आयोजित किया जाता है। तो ये कितनी जगहों पर कुंभ मेले का आयोजन होता है? 4 जगहों पर होता है, जहाँ पे 12 वर्ष के अंतराल पे फिर से मेला लगता है। नेक्स्ट देखिए, इंटरनेशनल रेड क्रॉस सोसाइटी का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो कहाँ पर है? रेड क्रॉस सोसाइटी है, इसका मुख्यालय कहाँ है? ये है जिनेवा में। अंतर्राष्ट्रीय संगठनों से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इसका मुख्यालय है जिनेवा में। कौन सा है? इंटरनेशनल रेड क्रॉस सोसाइटी का मुख्यालय जिनेवा में है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाले हैं, ऐसे ही क्वेश्चन प्रीवियस ईयर्स में पूछे गए थे, तो ये रेलवे के सभी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा आप एसएससी के भी किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो इस क्लास को देख सकते हो। दोस्तों अगर आपने क्लास को अभी तक लाइक नहीं किया है तो एक बार इसको लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों में भी इसको शेयर कर दीजिए। नेक्स्ट है, कलिंग पुरस्कार किसके द्वारा दिया जाता है? तो किसके द्वारा दिया जाता है? ये यूनेस्को के द्वारा कलिंग पुरस्कार दिया जाता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, रास तनरा तेल रिफाइनरी किस देश में स्थित है? तो ये सऊदी अरब में स्थित है। कौन सी है? रास तनरा तेल रिफाइनरी है, ये सऊदी अरब में स्थित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में पहली निर्वाचित लोकसभा अस्तित्व में आई थी, तो कब आई थी? पहली निर्वाचित लोकसभा अस्तित्व में कब आई थी? तेरह मई उन्नीस सौ बावन में ये अस्तित्व में आई थी। इंपॉर्टेंट है, याद रखना आपको। नेक्स्ट है, उत्तराखंड राज्य की अस्थायी राजधानी है, तो कौन सी है? ये है देहरादून। कौन सी है? और ग्रीष्मकालीन राजधानी कौन सी है? ये है गैरसैंण। शीतकालीन जो है देहरादून है और ग्रीष्मकालीन है गैरसैंण है। कहाँ की है? उत्तराखंड की है, याद रखनी है दोनों राजधानियां किसकी है? उत्तराखंड राज्य की अस्थायी राजधानी देहरादून है और ग्रीष्मकालीन राजधानी गैरसैंण है। आपको ऐसे भी पूछा जा सकता है शीतकालीन कौन सी है, ग्रीष्मकालीन कौन सी है, तो आपको ये याद रखनी है। नेक्स्ट देखिए, लंबी दूरी पर टेलीफोन करने के आविष्कारक कौन है? तो टेलीफोन के आविष्कारक कौन है? ये है अलेक्जेंडर ग्राहम बेल। कौन है? अलेक्जेंडर ग्राहम बेल जो है टेलीफोन के आविष्कारक के रूप में इनको जाना जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम्स में पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। नेक्स्ट देखिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण ए ए आई का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो ये है नई दिल्ली में स्थित। नेक्स्ट है, स्मैश शब्द किससे संबंधित है? वेरी इंपॉर्टेंट, खेलों की शब्दावलियों से रिलेटेड क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो स्मैश शब्द जो है ये है लॉन टेनिस से संबंधित। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन क्या है, बड़ग जो जनजाति है निवास करती है कहाँ पर? जो ये बड़ग जनजाति है ये तमिलनाडु की नीलगिरी पहाड़ियों में निवास करती है। नेक्स्ट है, परमाणु बम की खोज किसने की? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बार बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है, ये सभी परीक्षाओं में पूछा जाने वाला क्वेश्चन है, फिर से रिपीट हो सकता है। परमाणु बम की खोज किसने की थी? तो ये की थी ओटो हॉन के द्वारा परमाणु बम की खोज की गई थी। नेक्स्ट है, अल्फांसी है। अल्फांसी ये क्या है? एक आम की किस्म है। क्या है? एक किस्म है, आम की एक प्रजाति है अल्फांसी। नेक्स्ट देखिए, थर्ड, थर्ड जो वर्ड शब्द का उपयोग किया जाता है तो किसके लिए किया जाता है? विकासशील देशों के संदर्भ में थर्ड जो वर्ड है इसका उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, वीनस की मूर्ति कहा जाता है। इंपॉर्टेंट है, किसको कहा जाता है? मधुबाला को वीनस की मूर्ति कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व विरासत दिवस मनाया जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, 18 अप्रैल को विश्व विरासत दिवस के रूप में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा।
स्वदेश में विकसित मध्यम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल का नाम है, तो क्या है? ये है पृथ्वी। स्वदेश में विकसित मध्यम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल का नाम पृथ्वी है। नेक्स्ट है, उत्तर उत्तर पूर्वी रेलवे का मुख्यालय है, जो उत्तरी पूर्वी रेलवे है उसका मुख्यालय कौन सा है? ये है गोरखपुर। जितने भी रेलवे के मुख्यालय हैं उन सबको आपको याद रखने हैं, कौन से मुख्यालय, कौन से जोन का मुख्यालय कहाँ पर है। जो उत्तरी पूर्वी रेलवे का जो मुख्यालय है ये है गोरखपुर में। नेक्स्ट है, नॉर्वे की राजधानी है, तो कौन सी है? नॉर्वे की राजधानी ओस्लो है। इंपॉर्टेंट है, नॉर्वे की राजधानी कौन सी है? ओस्लो है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, कांचीपुरम राजधानी थी, तो किन की थी? ये पल्लवों की राजधानी थी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाता है कि पल्लवों की राजधानी कौन सी थी? ये थी कांचीपुरम। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारतवर्ष में प्रथम प्रकाशित होने वाला समाचार पत्र था, कौन सा था? जो पहला समाचार पत्र प्रकाशित हुआ था भारत में वो था बंगाल गजट। कौन सा था? बंगाल गजट था। नेक्स्ट है, भारत में प्रथम विद्युत रेलवे की शुरुआत हुई थी, तो ये हुई थी पंद्रह सौ उन्नीस सौ पच्चीस में। कब हुई थी? 1925 में प्रथम विद्युत रेलवे की शुरुआत हुई थी। और भारत में रेलवे के जनक है वो किसको कहा जाता है? जल्दी से कमेंट करके बताइए कि भारत में रेलवे के जनक किसको माना जाता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, रेड क्रॉस के संस्थापक थे, तो कौन थे? ये थे जे एच ड्यूनाइट। कौन थे? रेड क्रॉस के जो संस्थापक थे वो थे जे एच ड्यूनाइट, जो है रेड क्रॉस के संस्थापक थे। नेक्स्ट है, रोम किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो नदियों के किनारे बसे हुए शहरों से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो रोम जो शहर है ये टाइबर नदी के किनारे बसा हुआ है। नेक्स्ट है, फोर्थ स्टेट शब्द किससे संदर्भित करता है? तो किसे संदर्भित करता है फोर्थ स्टेट? ये प्रेस या समाचार को ये किसको करता है? फोर्थ स्टेट जो है ये प्रेस को संदर्भित करता है। नेक्स्ट देखिए, the struggle in my life के लेखक है। The struggle in my life के लेखक कौन है? ये है नेल्सन मंडेला। कौन है? नेल्सन मंडेला के द्वारा ये लिखा गया है। कौन सा? The struggle in my life. Important है, ये पूछी जाती एग्जाम में। नेक्स्ट है, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल आईसीसी का मुख्यालय स्थित है, तो ये कहाँ पर है? दुबई में स्थित है। इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल आईसीसी का जो मुख्यालय है ये दुबई में स्थित है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट देखिए, वेरी इंपॉर्टेंट, शक संवत पर आधारित राष्ट्रीय पंचांग का अंतिम महीना है, कौन सा है? ये है जो फाल्गुन जो है ये राष्ट्रीय पंचांग का अंतिम महीना है। कौन सा है? शक संवत पर जो आधारित राष्ट्रीय पंचांग है उसका अंतिम महीना फाल्गुन होता है। नेक्स्ट है, विश्व की कुल जनसंख्या का प्रतिशत जो भारत में निवास करता है कितना है? 17.5 प्रतिशत जो विश्व का भारत में निवास करता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नोबेल पुरस्कार प्रदान करने वाला देश है। तो नोबेल पुरस्कार है वो किसके द्वारा दिया जाता है? ये स्वीडन के द्वारा नोबेल पुरस्कार दिए जाते हैं। कौन कौन से क्षेत्र में दिए जाते हैं ये देखिए एक बार। भौतिकी, रसायन विज्ञान, अर्थशास्त्र, चिकित्सा और साहित्य में जो नोबेल पुरस्कार है वो स्टॉकहोम स्वीडन में दिए जाते हैं। कहाँ पे? ये जो स्वीडन है स्टॉकहोम में कौन कौन से क्षेत्र में दिया जाता है? भौतिक विज्ञान में, रसायन विज्ञान में, अर्थशास्त्र, चिकित्सा और साहित्य में ये जो कौन सी देती है संस्था? स्टॉकहोम की जो है ये संस्था देती है। जो कौन सी है? स्टॉकहोम जो स्वीडन में ये पुरस्कार दिए जाते हैं। जबकि जो शांति का जो नोबेल पुरस्कार है ये ओस्लो नॉर्वे में दिया जाता है। कहाँ पे? नॉर्वे की ओस्लो में ये दिया जाता है शांति का जो पुरस्कार है। छह क्षेत्र में दिया जाता है, जिनमें से पांच जो है स्टॉकहोम स्वीडन में दिया जाता है और जो शांति का पुरस्कार है वो नॉर्वे में दिया जाता है। दोनों अलग अलग एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं कि शांति का जो पुरस्कार है वो कहाँ या कौन सी संस्था प्रदान करती है, तो ये ओस्लो में नॉर्वे में ये दिया जाता है। तो ये आज की हमारी क्लास थी। आपको ये क्लास कैसी लगी कमेंट करके बताइए। अपने दोस्तों में भी क्लास को शेयर कीजिए। एक बार क्लास को लाइक कर दीजिए सभी लोग। मिलते हैं कल की क्लास में, तब तक के लिए थैंक यू.